चलें, इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ आपको बताने वाला हूँ that is Gauss Jordan method, जो बेसिकली गॉसियन एलिमिनेशन की एक एक्सटेंशन है। एक्सटेंशन क्यों है और इसमें कौन-कौन सी चीज़ें एडिशनली हैं वो मैं आपको बताता हूँ। हम अपनी स्क्रीन पे जाते हैं और जो मेथड का नाम है वो यहाँ पे पहले लिख लेते हैं, विच इज़ गॉस। इसको गॉस भी बोलते हैं, गॉशियन भी बोलते हैं, और बेसिकली गाउस अक्सर औकात गॉसियन बोल देते हैं लोग। सो डजेंट मैटर, आपको नाम के स्पेलिंग अच्छे से पता होना चाहिए, प्रोनाउंसिएशन दुनिया के अंदर चेंज होती रहती है। एलिमिनेशन, एलिमिनेशन का मेथड का मतलब यह है कि गॉसियन की तरह आपने बेसिकली बनानी वही है अपर ट्राइंगल एक मैट्रिक्स की, यानी कि आपने ज़ीरो ज़ीरो करके बाकी जो नंबर हैं वो आपके पास स्केलर्स होने चाहिए, नॉन ज़ीरो, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि जब आप अपर ट्रायंगुलर बना रहे हैं then there might be something in addition in this one. वो क्या है उनको देखते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना होता है, जो भी आपके पास इक्वेशन है उसको आपने ऑगमेंटेड मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है। So step one is make या form an augmented matrix, matrix या matrix, whatever you want to see. Number two is you can reduce the row. For example row reduction हमने करनी है, रो रिडक्शन जिसको एलिमिनेशन भी बोलते हैं बेसिकली, टू रो एशिलन फॉर्म। इसको काफ़ी लोग एशिलॉन बोलते हैं, कुछ लोग एकिलॉन भी बोल देते हैं, so don't worry about that, it's actually echelon form, ठीक है। नंबर थ्री वुड बी आपका रो ऑपरेशंस आपने लगाने हैं इसी फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। एंड नंबर फोर वुड बी आपने रिजॉल्व करना है इक्वेशन को based on the values you get, ठीक है। मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था, अभी भी बताता हूँ और इसको सोल्यूशन को आपके सामने बताता हूँ। तीन चार स्टेप हैं, वही ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है, सिर्फ एक रो एशेलॉन फॉर्म के अंदर चीज़ों को कन्वर्ट करना, वो क्या होती है उसको हम देख लेंगे, then it would be super easy for us to understand. सबसे पहली चीज़ प्रॉब्लम हमारे पास है जी एक्स प्लस टू वाई। मैं कोशिश करूँगा इस दफ़ा गलती ना हो ताकि सब लोगों के बराबर आंसर आए, और वो ये भी हो सकता है कि मैंने गलती की नहीं है पिछली, अ, वीडियो के अंदर, आई वाज जस्ट सेइंग कि आप चेक कर लीजिएगा by the way. Two x plus three y plus z is equal to sixteen and then minus x plus y plus नहीं minus two x minus two z is equal to minus one. ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गई है। अब सबसे पहला काम हमने आपको बताया कि हमने इसको कन्वर्ट करना है इनटू अ मैट्रिक्स, तो one two minus one two three one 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 minus two, augmentation nine sixteen minus one. यहाँ तक कोई गलती है तो मुझे अभी बताएं जो आपको लगता है।
चलें अब आगे मूव करते हैं। हमने अब क्या करना है, ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बना लिया है, हमने ट्रांसफॉर्म करना है रो को रिड्यूस करके, ठीक है। अब हमने रो रिडक्शन करनी है। कैसे रो रिडक्शन करनी है हमने हमने नीचे वाले जो वैल्यूज़ हैं उनको ज़ीरो बनाना है। सो मैं यहाँ पे ऑपरेशंस लिखूंगा, सिर्फ आपने वो परफॉर्म कर लेने हैं, and then you should have something like an equation जिसकी वैल्यू ज़ीरो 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 की बेस पे चलेगी, and then we have to create an identity matrix. तो ऑपरेशंस जो हैं आप कोई भी अप्लाई करें, आपके पास एट द एंड जो मैट्रिक्स आएगा that would be, just a minute, आपके पास जो फाइनल ऑपरेशन होना चाहिए ना, फाइनल मैट्रिक्स, वो ये बनना चाहिए, ठीक है, ज़ीरो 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 ज़ीरो, और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा फोर माइनस वन पॉइंट फाइव, और यहाँ पे पॉइंट फाइव आ जाएगा। यानी कि आपने इस मैट्रिक्स को रो ऑपरेशंस के through convert that matrix into an identity matrix, और इसी को रो एशेलॉन फॉर्म बोलते हैं। क्यों, अभी आप देखेंगे, गौर कीजिएगा। आइडेंटिटी मैट्रिक्स जब आपके पास बन गया ना, आइडेंटिटी मैट्रिक्स का रोल क्या आप देखिएगा। ये जो है हमारे पास x है, ठीक है, x is equal to four, ये है हमारे पास y, y is equal to minus one point five, और ये नीचे वाला हमारे पास है z, so z would be equal to point five simply. So this is why we have to use the Gauss Jordan method, क्योंकि इसमें आप सिर्फ नीचे वाले को ज़ीरो ज़ीरो नहीं करते, ऊपर वाले को भी ज़ीरो ज़ीरो करते हैं, और इस तरीके से आपके पास आंसर जो है वो आ जाता है गॉस जॉर्डन एलिमिनेशन में। अब जो ऑपरेशंस हैं वो मैं यहाँ पे आपको कुछ ऑपरेशंस बता देता हूँ विच यू कैन परफॉर्म, जिसके अंदर स्वैपिंग द कॉलम भी आ सकता है, and there are many things. तो ऑपरेशंस को लिखने के लिए आप सबसे पहले यूज़ करेंगे किस पे ऑपरेशन करना है। मैं कहता हूँ रो टू पे ऑपरेशन करना है आपने, ठीक है। कौन सा ऑपरेशन करना है आपने, करना है रो टू पे, रो टू माइनस टू रो वन, ठीक है। और रो थ्री पे जो ऑपरेशन करना है वो भी बता देता हूँ। रो थ्री, इस पे ऑपरेशन आपने करना है रो थ्री प्लस रो वन, ठीक है। ये दो ऑपरेशंस आपने परफॉर्म करने हैं।
एंड देन आपके पास जो दो ऑपरेशंस परफॉर्म करने के बाद मैट्रिक्स आएगा, it will be like this, 1 2 1 0 0 minus 1 3 minus 1 minus 1, और यहाँ पे आ जाएगा 9 माइनस 2 एंड 8, ठीक है। फिर इसके बाद आपने अगले ऑपरेशन करने हैं। वो कौन से ऑपरेशन है? आप कॉलम की बेस पे चीज़ों को नॉर्मलाइज कर सकते हैं, ठीक है। Then you can normalise the second row by multiplying by minus one और उसको रो टू को माइनस वन आर टू में कन्वर्ट कर देंगे। यानी कि रो टू, मैं इसको बल्कि ब्लू में लिखता हूँ ऑपरेशन को। अब हमने क्या करना है, रो टू को माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। And then this will create zeros above and below the leading one line second, ठीक है। ये क्या करेगा, ये आपका जीरो तो बना देगा, इसके बाद आप ऊपर और नीचे दोनों तरफ जीरो बनाएंगे। सो यहाँ पे आप क्या करते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के अंदर आप बेसिकली पहले को जीरो बनाया, यहाँ पे इसको जीरो बनाया, इसको बनाया, अब आपने इसको बनाना है और फिर आगे मूव करते जाना है। So you have to think कि ये वन हो जाए और ऊपर वाले जीरो हो जाए। सो डायगोनल के अंदर आपके पास वन आना चाहिए लाइक दिस, और ये जीरो। तो आप कॉलम वाइज चलते हैं इसमें, यूजुअली आपके जो ऑपरेशंस होते हैं वो कॉलम वाइज होते हैं। So this is all about Gauss Jordan elimination. अब ऑपरेशंस आपने परफॉर्म करने हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है एग्जाम्पल करने बैठे हैं तो 100 एग्जाम्पल भी काफ़ी नहीं है। ये आपने एग्जाम्पल्स जो हैं उनको परफॉर्म करना है और डिफरेंट ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के बाद आपने ये असाइनमेंट सबमिट करवानी है, which was how to convert this equation, this system of equation and solve it using Gauss-Jordan elimination method. उसका एक तरीकाकार क्या है कि आपने ऑगमेंटेशन mat-, augmented matrix को बाद में आइडेंटिटी मैट्रिक्स के अंदर कन्वर्ट करना है, then you have to, uh, find these values. Operations आपने परफॉर्म करने हैं। यहाँ पे इस लेक्चर को मैं ख़त्म करता हूँ। अगर आपने अभी तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो वो प्लीज़ कर लें, और हम नेक्स्ट लेक्चर पे फिर मूव करते हैं।